तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के मोबाइल में या सैमसंग का कोई सा ही मोबाइल हो जिसमें वन you आई होता है, उसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है जिसमें मिलता है Mobile Hotspot. दोस्तों Mobile Hotspot तो हर कोई जानता है Mobile Hotspot होता क्या है। दोस्तों आज मैं आपको Mobile Hotspot में कुछ नई सेटिंग्स बताने वाला हूँ या कुछ ऐसे हिडन फीचर्स बताने वाला हूँ Mobile Hotspot से रिलेटेड। दोस्तों उसको क्या है, कैसे यूज़ करेंगे और ये फीचर्स कहाँ मिलने वाले हैं, दोस्तों एक एक चीज़ बताऊंगा। दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ Mobile Hotspot के कुछ नए फीचर या कुछ हिडन फीचर्स। तो हॉटस्पॉट ऑन करने के बाद आपके पास दो मेथड रहते हैं। एक तो आप नोटिफिकेशन पैनल से थ्रू एक्टिवेट कर सकते हैं मोबाइल, Mobile Hotspot, या आप सेटिंग पे जाके हॉटस्पॉट को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो आपको सेटिंग में जाने के लिए कनेक्शन में जाना है। कनेक्शन में जाने के बाद आपको जाना है Mobile Hotspot एंड टेथरिंग में। तो अब हम चलते हैं Mobile Hotspot में। Mobile Hotspot पर ऑन करने के बाद आपने यहाँ पर कर लिया Mobile Hotspot को ऑन। तो दोस्तों सबसे पहली बात, आपको यहाँ Mobile Hotspot को ऑन करेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन मिल रहा है आपको सबसे नीचे, नीचे से सेकंड नंबर में ऑटो हॉटस्पॉट। यहाँ पर share your phone internet connection automatically with other device sign in to Samsung account. अगर आप उसको इनेबल कर देंगे तो जहाँ भी आपका सैमसंग अकाउंट लॉगिन होगा सेम, तो ऑटोमेटिक वहाँ पर शेयरिंग होना चालू हो जाएगी। और नीचे यहाँ पर किसी ने भी वाईफाई कनेक्ट करके रखा हो तो आपको कनेक्टेड डिवाइस यहाँ पर दिख जाएगी। यहाँ पर आपको उसका नाम चेंज करना हो तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। इस पर नाम पे आपको दिख रहा होगा, ये नाम दिख रहा है, तो आपको यहाँ पर जो भी नाम देना है, लाइक मैं यहाँ पर दे देता हूँ SA TECH, तो यहाँ पर आप ऐसे टैग लिख दिया। और यहाँ पर नीचे अगर आप उसको पासवर्ड चेंज करना चाहो तो यहाँ पर आप पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। जो भी आपको यहाँ पर पासवर्ड रखना है यहाँ पर आप पासवर्ड सेट कर लीजिए, जो कि आपको यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपको किसी को उसको स्कैन कराना है तो आप यहाँ पर Q R code scan Q R code खोल देंगे, वहाँ पर क्यू आर कोड के थ्रू वो वहाँ पर स्कैन कर लेगा विदाउट आपके पासवर्ड को शेयर करे। आपको पासवर्ड देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ आपको वो स्कैन करेगा और ऑटोमेटिकली वो हॉटस्पॉट से कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जाएंगे आप थ्री डॉट पे, यहाँ पर आपको सबसे ऊपर मिल रहा है कॉन्फ़िगर का ऑप्शन, जो कि मैंने आपको नाम बता ही दिया है। यहाँ पर हाइड वाले पे क्लिक कर देंगे दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप hide my hide my device पे क्लिक कर देंगे तो आपकी डिवाइस किसी नए उसको नहीं मिलेगी जिसके मोबाइल पे ऑलरेडी कनेक्ट, मतलब जो पहले से कनेक्टेड था हॉटस्पॉट से आपके, वहाँ पर आपकी डिवाइस ज़रूर दिखेगी, बस नए लोगों को नहीं दिखेगी। और यहाँ पर अगर आप वाईफाई टू की जगह ओपन कर देंगे तो ये विदाउट पासवर्ड हो जाएगा, कोई भी इजीली इसको कनेक्ट कर सकता है। तो ये हो गया नॉर्मल सेटिंग। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है टाइम आउट सेटिंग का। बाय डिफ़ॉल्ट ये फाइव मिनट रहता है। टाइम आउट मतलब होता क्या है, अगर मैंने इसको ऑन करके रखा है और अगर पाँच मिनट तक इसको कोई भी कनेक्ट नहीं करता या कनेक्ट करने के बाद पाँच मिनट तक इसमें कोई भी कनेक्ट नहीं रहता तो ये ऑटो ऑफ हो जाता है, जो कि बहुत शानदार फीचर है। कभी कभार क्या होता है, हम हॉटस्पॉट ऑन तो कर लेते हैं बट उसको ऑफ करना भूल जाते हैं, तो उस केसेस में ये बहुत शानदार फीचर होता है क्योंकि डिस्कनेक्ट होने के बाद ऑटोमेटिक ये ऑफ हो जाता है। आप यहाँ पर टाइम चेंज कर सकते हैं, नेवर टेन मिनट ट्वेंटी मिनट। आपने देखा भी होगा कभी कभार आपने हॉटस्पॉट ऑन करा और बंद ऑटोमेटिकली बंद हो जाता है, आपने बंद नहीं करा, तो वो इसी वजह से होता है।
तो दोस्तों जो कि एक काम का फीचर है जो मुझे सबसे अच्छा लगता है वाईफाई शेयरिंग। तो दोस्तों ये वाईफाई शेयरिंग क्या फीचर है तो ये आपको मैं बता देता हूँ। उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर कर लेता हूँ वाईफाई को कनेक्ट अपने मोबाइल में। पहले तो हॉटस्पॉट को बंद करके तो मैंने अपने डिवाइस में वाईफाई को कर लिया कनेक्ट। एक मिनट, ये नेट हो गया मेरा कनेक्ट। नेट कनेक्ट होने के बाद मुझे जाना है वाईफाई शेयरिंग वाले ऑप्शन पे, और जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो आपको यहाँ पर देखेंगे क्या होगा option, make sure have permission from WiFi provider before sharing your connection. अब यहाँ पर होगा क्या दोस्तों, जो मैंने वाईफाई कनेक्ट करा हुआ है अपने मोबाइल पे, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर मैंने अपने मोबाइल पे वाईफाई को कनेक्ट करके रखा है और मेरा मोबाइल डेटा नहीं चल रहा है, मोबाइल वाईफाई से चल रहा है। अब मैं वाईफाई को भी शेयर करना चाहता हूँ किसी और के पास, जैसे होता है कभी इन केसेस में आपके पास पासवर्ड है वाईफाई का और किसी के पास पासवर्ड नहीं है, या फिर बोल सकते हैं कि कुछ ऐसे केसेस है आपको अपना हॉटस्पॉट शेयर करना है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। वाईफाई के मतलब वाईफाई आप ले रहे हैं और आगे आप हॉटस्पॉट भी शेयर कर रहे हैं, उसी वाईफाई का हॉटस्पॉट आगे शेयर कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद आपको जाना है अपने Mobile Hotspot वाले ऑप्शन पे, एंड उसके बाद जाना है आपको थ्री डॉट पे, और यहाँ जाना है वाईफाई शेयरिंग वाले ऑप्शन पे। यहाँ पर आपको कर देना है इसको ऑन। ऑन करने के बाद आपसे यहाँ पर परमिशन मांगेगा, आपको कर देना है ओके। ओके करने के बाद होगा क्या दोस्तों, अब आपका मोबाइल का हॉटस्पॉट हो गया है ऑन। अब आपके दूसरे जो भी दूसरे मोबाइल पे आपको कनेक्ट करना है वो उनको सर्च मान लेना वाईफाई, और जो आपके डिवाइस का नाम है और जो डिवाइस का पासवर्ड है वही उनको डालना पड़ेगा, और वो आपके नेट एक्सेस कर पाएंगे, आप भी चला पाएंगे वही वाईफाई से, और आपके हॉटस्पॉट से वो भी उसी वाईफाई का यूज़ कर पाएंगे, जो कि बहुत ही शानदार फीचर है ये ऑप्शन का। दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you.
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी दोस्तों आप मुझसे Comment करके पूछ सकते हैं, या मुझे कुछ टॉपिक का सजेशन देना चाहते हैं दोस्तों आप मुझे Comment जरूर कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों प्लीज़ उसको शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है दोस्तों Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।